देते ये हमारा है करण और ये समझ लीजिए ये है हमारा अर्जुन। ठाकुर तो गियो है ना, तो ये ठाकुर तो गियो,
ठाकुर तो गियो।
तो ये ठाकुर अभी हवेली पे बैठ गया है, मेरे करण अर्जुन आएंगे।
मेरे करण अर्जुन आएंगे, मेरे करण अर्जुन आएंगे।
हेलो बच्चों, welcome to creative chemistry. Yes, हम बच्चा लोग अभी टॉपिक पढ़ रहे हैं प्रिपरेशन ऑफ हेलो अल्केन, जो ये हमारा पूरा सीरीज चल रहा है उसमें अभी आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं preparation of haloarene from aniline and the name of the reaction is by Sandmeyer reaction. बच्चा लोग वैसे देखा जाए तो थोड़ा रिएक्शन इजी है, लेकिन इसको as the name of channel creative chemistry हमने कुछ इसमें भी क्रिएटिविटी डाल दी है, तो आपको ये अच्छी तरह से याद हो जाए। चलिए पहले थोड़ा जो थियोरेटिकल जो पोर्शन है वो पढ़ लेते हैं, फिर उसके बाद हमारी इसमें क्रिएटिविटी लगाते हैं। तो बच्चा लोग Sandmeyer's Reaction स्टार्ट करते हैं हम From Aniline. तो चलिए पहले सबसे पहले मैं लिखता हूं एनिलीन। तो बच्चा लोग एनिलीन क्या है हमारा, बेंजीन रिंग पे NH2, तो ये NH2 और ये हो गया मेरा बेंजीन रिंग। चलिए अभी जनरल रिएक्शन लिखता हूं पहले, मतलब कि जो हमारे टेक्स्ट बुक में दिया है, क्या दिया है हमें, दिया है NaNO2 plus two moles of HCl and the temperature is 273 Kelvin to 278 Kelvin। भाई साहब चलिए इतना टेम्परेचर ले लिया, इसको हम इतने टेम्परेचर पर हिट करते हैं, ये हमारे कंपाउंड है, तो प्रोडक्ट मेरा बन के निकल के आता है N2 plus ये Cl minus and ये मेरा benzene ring as it is. And the side product क्या निकलता है इसमें से, तो यहां से साइड प्रोडक्ट एक निकलता है मेरा NaCl and the two moles of H2। ये रिएक्शन तो टेक्स्ट बुक में दिया है, लेकिन जनरली बच्चा हम लोग ये लिख देते हैं, हाँ एग्जाम में लिखना तो यही है, लेकिन एक्चुअली ये प्रोसेस कैसे होता है तो इसका थोड़ा सा एक्चुअली इसका मैकेनिज्म तो बहुत डिटेल है, लेकिन right now we are focusing only our board, मतलब कि हमारा स्कूल एग्जाम को हम फोकस कर रहे हैं, राइट। तो हम इतना डिटेल नहीं करेंगे, लेकिन जितना जरूरी है उतना तो डिटेल मैकेनिज्म आपको थोड़ा तो थोड़ा पढ़ना है, राइट। तो चलिए थोड़ा मैं मैकेनिज्म साथ में ले लेता हूं यहाँ पे। चलिए तो मैकेनिज्म क्या लेते हैं हम, देखिए सबसे पहले ये जो हमारा NaNO2 and HCl, जो दो मोल्स HCl उसमें से ओनली वन मोल HCl का रिएक्शन होता है। कैसे, देखिए ये मेरा NaNO2 plus एक HCl। चलिए मैंने आपको पहले अभी एक बार बताया था कि यहां से बॉन्ड ब्रेकिंग आपको समझ में आना चाहिए। Na plus बनता है, NO2 minus, H plus निकलता है, Cl minus. तो मैंने आपको पहले भी बताया था Na and Cl क्या है, लैला मजनू, तो वो तो सबसे पहले निकल जाएंगे। तो चलिए NaCl को निकाल देते हैं, मतलब कि ये हमारा निकल गया NaCl अभी बचा क्या, H plus and NO2 minus, तो ये हमारा बन गया HNO2। Main हमारा रिएजेंट जो है नाइट्रस एसिड, NO3 होगा तो nitric acid, it is NO2 तो it is a nitrous acid. कुछ कुछ जगह पर बच्चा लोग एमसीक्यूज में या कहीं कहीं क्वेश्चंस में ये एरो पे NaNO2 plus two HCl की जगह पर कहीं कभी कभी ये भी लिखा हुआ होता है HNO2 directly हमें दिया होता है, तो HNO2 से भी चल जाता है। चलिए NaCl तो साइड प्रोडक्ट है, मेन हमारा है HNO2, ये अभी हम रिएक्ट करवाएंगे एनिलिन के साथ। तो चलिए एनिलिन को मैं कॉपी करता हूं, तो ये रहा मेरा एनिलिन, ये अच्छा सा सुंदर सा उसका बेंजीन रिंग, राइट। चलिए ये हमारा HNO2 and बच्चा लोग हम लोगों ने लिया था टू मोल्स ऑफ HCl, तो अभी वन मोल बाकी रहा ना, एक मोल यहां पर कंज्यूम हुआ तो अभी वन मोल बाकी है, तो मैं अभी ले रहा हूं वन मोल HCl। तो चलिए अभी इन लोगों के बीच में रिएक्शन कैसे होगा। यस, इसका मैकेनिज्म बहुत ज्यादा डिटेल, मतलब कि यहां से आगे अगर मैं इसका पूरा मैकेनिज्म बताता हूं तो डिटेल में और तीन चार स्टेप चले जाएंगे, तो आप सोचेंगे इससे तो अच्छा है कि डायरेक्टली ये रट्टा मार ले। यस बच्चा लोग, लेकिन थोड़ा समझते हैं, राइट, इतना डिटेल नहीं जाएंगे। तो देखिए यहां से मैं आपको समझाता हूं, चलिए येलो कलर लेता हूं। तो देखिए यहां से ये जो दो हाइड्रोजन है, ये दो हाइड्रोजन, एक मेरा ये हाइड्रोजन, एक ये हाइड्रोजन, हाइड्रोजन कितने हुए चार, और ये दो ऑक्सीजन, ये सारे मिलके बनाते हैं टू एच टू ओ। चलिए वो तो याद हो गया। अभी जो बचने वाला पार्ट है ये बेंजीन रिंग, तो चलिए मैं लिख रहा हूं बेंजीन रिंग। ओके, अभी क्या बचा, एक ये नाइट्रोजन, एक ये वाला नाइट्रोजन एंड एक ये क्लोरीन। तो बेंजीन रिंग पर बच्चा लोग क्या आता है, N2 plus Cl minus. आप सोचेंगे कि N2 plus कैसे है, तो देखिए बच्चा लोग इसका थोड़ा मैं यहां पर साइड में डिटेल लिखता हूं, तो ये ऐसा रहता है, आपको थोड़ा स्ट्रक्चर भी पता होना चाहिए। सिंपली हम ये N2 plus को फोकस कर रहे हैं, तो एक्चुअली ऐसा होता है नाइट्रोजन ट्रिपल बॉन्ड नाइट्रोजन। चलिए तो हम सबको पता है, लेकिन ये वाला जो हमारा पहला वाला नाइट्रोजन है, it is already bonded with benzene ring, right, वो बेंजीन रिंग के साथ भी जुड़ा है। तो इस नाइट्रोजन के बॉन्ड्स कितने हुए बच्चा लोग, फोर बॉन्ड्स, मतलब कि इस नाइट्रोजन पे जो नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन पेयर होता है वो नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन पेयर भी बॉन्ड फॉर्मेशन में यूज हो गया। तो ये नाइट्रोजन जो है इसके ऊपर चार्ज बनता है प्लस, एंड HCl में से जो Cl minus हमारा जो निकला था, ऑब्वियसली ये जो पूरा हमारा डायोजोनियम जो वाला ग्रुप है बेंजीन रिंग पर N2 plus, ये डायोजोनियम पूरा पार्ट है वो पॉजिटिवली चार्ज है, तो ऑब्वियसली सॉल्यूशन में नंबर ऑफ Cl minus होंगे, तो इसके साथ जुड़ के मतलब कि वहां पे कोई बॉन्ड फॉर्मेशन नहीं हो रहा है, ये नाइट्रोजन इस क्लोरीन के साथ कोई बॉन्ड फॉर्म नहीं करेगा, लेकिन it is a positively charge, chlorine is negatively charge, that's why there is a one kind of attraction between them, that's why we are writing और we can showing like this N2 plus Cl माइनस। तो चलिए ये तो हमारा क्या हुआ, डायोजोनियम बन गया। बच्चा लोग क्या बना, डायोजोनियम। देखो अभी थोड़ी स्टोरी में जाते हैं, जैसे आप लोगों ने थंबनेल में देखा मेरे करण अर्जुन आएंगे, तो बच्चा लोग आप लोगों ने करण अर्जुन मूवी तो देखी होगी। उस मूवी में करण अर्जुन मतलब कि शाहरुख खान, सलमान खान पहले मर जाते हैं, फिर उसका दूसरा जन्म होता है। तो तब तक उसकी जो बूढ़ी माँ रहती है बेचारी, राइट, तो बूढ़ी माँ क्या बोलती रहती है, मेरे करण अर्जुन आएंगे, मेरे करण अर्जुन आएंगे। और वो करण अर्जुन को पहले किसने मारा था, ठाकुर ने। बुढ़िया को घर से किसने निकाला था, ठाकुर ने। तो समझ लीजिए कि ये हमारा N2 जो वाला ये एनिलिन है, ये हमारी है बूढ़ी माँ, ये है हमारा क्या, देखिए ये जो पूरा है N2 वाला ग्रुप, बेंजीन रिंग तो सेम रहता है। तो समझ लीजिए कि ये हमारी बेंजीन रिंग मतलब कि उस बुढ़िया की हवेली है। आप लोगों ने मूवी देखी होगी तो ये क्या है, हवेली। NH2 क्या है, वो हमारी बूढ़ी माँ, राइट, ओके। तो हवेली तो एज it is है, लेकिन हवेली पे अभी बैठ कौन गया है, ये हमारा कौन, ठाकुर। ठाकुर मतलब बच्चा लोग कौन, अमरीश पुरी, आप लोगों ने मूवी देखी होगी, राइट। तो ये ठाकुर अभी हवेली पे बैठ गया है, लेकिन अभी बूढ़ी माँ को जैसे ही निकाला, बूढ़ी माँ के दिल से क्या निकलता है, मैं तुम्हें श्राप देती हूँ। क्या श्राप देती हूँ, मेरे करण अर्जुन आएंगे। तो बूढ़ी माँ 20-25 साल तक एक ही चीज बोलती रहती है, मेरे करण अर्जुन आएंगे।
मेरे करण अर्जुन आएंगे, मेरे करण अर्जुन आएंगे, मेरे करण अर्जुन आएंगे।
तो कहाँ है करण अर्जुन? तो करण अर्जुन पैदा हो गए सैंडमियर के घर, राइट। तो अभी सैंडमियर के घर करण अर्जुन पैदा होने वाले, तो तालियां बजाइए। चलिए तो अभी आगे बढ़ते हैं कि ये बूढ़ी माँ अभी यहाँ पर रहने देते हैं, ठाकुर को हवेली में रहते रहने देते हैं, और बूढ़ी माँ अभी भगवान से प्रार्थना कर रही है कि मेरे करण अर्जुन आएंगे। तो कहाँ है करण अर्जुन? उससे पहले थोड़ी ठाकुर की जिंदगी के बारे में देख ले कि ठाकुर की जिंदगी कैसी चल रही है, क्योंकि बूढ़ी माँ के श्राप उसको लगे हुए। देखो तो याद ऐसा करना है, ये देखो स्टेटमेंट, ये हमारा बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड, इसको हम शॉर्ट में बच्चा लोग बोलेंगे BDC। क्या? BDC, benzene diazonium chloride. It is unstable, वो अनस्टेबल है एट रूम टेम्परेचर। यस बच्चा लोग, आप लोगों ने आगे देखा होगा जो रिएक्शन था, उस रिएक्शन में बच्चा लोग हमने टेम्परेचर क्या लिया, 273 केल्विन टू 278 केल्विन। मतलब कि अगर मैं इसको सेल्सियस में लिखता हूं बच्चा लोग तो 0 degree Celsius to 5 degree Celsius, मतलब कि ये compound 0 to 5 degree Celsius temperature range में ही स्टेबल है। इसीलिए ये जो बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड है, इसलिए यहां पर ये लिखा है अनस्टेबल लिखा है एट रूम टेम्परेचर। ऑब्वियसली हम रूम टेम्परेचर जनरली 25 डिग्री कंसीडर करते हैं, और Chemistry लैब में रूटीन हमारे इंडिया में देखा जाए तो इतना कभी 25 डिग्री सेल्सियस मेंटेन नहीं रहता है। समर सीजन में तो उससे भी ज्यादा टेम्परेचर रहता है, तो ऑब्वियसली ये रूम टेम्परेचर पे तो स्टेबल नहीं रहेगा। उसके बाद ये वाला स्टेटमेंट इतना खास इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन एक वर्ड्स के लिए सिंपली मैंने इसको यहां पर लिखा है। देखिए यहां पर लिखा है मिक्सिंग द सॉल्यूशन ऑफ, क्या वर्ड है, फ्रेशली प्रिपेयर्ड डायजोनियम सॉल्ट। मतलब कि बच्चा लोग बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड हमारा रूम टेम्परेचर पर क्या है, अनस्टेबल। तो benzene diazonium chloride room temperature पर स्टेबल है, इसके वजह से हम इसको प्री प्लांट, इसको प्रिपेयर करके लेबोरेटरी में बोतल में रखकर ऐसे नहीं स्टोर कर सकते। तो क्या करना पड़ेगा, जब आपको चाहिए, इसकी जब रिक्वायरमेंट हो तो आपको फ्रेशली इसको बनाना है। That's why the word freshly is most important. मतलब कि आप लैब में ये बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड पहले से बनाकर रख नहीं सकते, राइट। तो ये दो वर्ड्स समझाने के लिए मैंने ये लाइंस यहां पर रखा हुआ है। तो हमारी जो स्टोरी चल रही थी, कौन सी स्टोरी, करण अर्जुन आएंगे। तो स्टोरी में आगे क्या बूढ़ी माता ने श्राप दे दिया है किसको, ठाकुर को, कि तू सुख चैन से इस हवेली में नहीं रह पाएगा। That's why Thakur is unstable. And यहां पर एक वर्ड है बच्चा लोग, रूम। रूम मतलब समझ लीजिए हमारी हवेली, राइट? ये रूम मतलब क्या है बच्चा लोग, ठाकुर की हवेली। वैसे तो देखा जाए तो करण अर्जुन की वो हवेली थी, लेकिन ये अभी रूम मतलब समझ लीजिए हवेली। ये बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड मतलब समझ लीजिए क्या हमारा ठाकुर, राइट। तो वो ठाकुर हवेली में अनस्टेबल है, क्यों? क्योंकि बूढ़ी माँ के श्राप है, राइट। तो आपको याद रह जाएगा। चलिए, लेकिन बूढ़ी माँ क्या बोल रही थी, मेरे करण अर्जुन आएंगे। तो चलिए, करण अर्जुन किसके घर पैदा हुए? करण अर्जुन पैदा हुए सैंडमियर के घर। चलिए देखते हैं। तो वैसे देखा जाए तो सैंडमियर ये बूढ़ी माता जी के पापा हुए ना, इतना डिटेल में मत पढ़ना, राइट। तो चलिए, तो अभी ये हमारा, ये हमारी हवेली आ गई, उसके ऊपर बैठा है हमारा ठाकुर। अब एंट्री होने वाली है करण अर्जुन की। तो चलिए, करण अर्जुन कौन है बच्चा लोग, स्टोरी तो थोड़ी अभी साइड में छोड़ते हैं, टॉपिक पे वापस आते हैं। तो जो सैंडमियर था, सैंडमियर, ये रिएक्शन को नेम सैंडमियर ऐसा क्यों दिया गया बच्चा लोग? Because of Sandmeyer ने एक रिएजेंट बनाया, क्या? Cuprous halide. अच्छा, अभी ये क्या है क्यूप्रस हैलाइड, थोड़ा साइड में लिखते हैं, चलिए देखने के लिए। ये है Cu, चलिए क्लोरीन लेते हैं CuCl, otherwise we can also take Cu2Cl2, both are same, दोनों को क्यूप्रस क्लोराइड ही बोला जाता है। तो ये क्यूप्रस क्लोराइड एंड उसके साथ चलिए पहला रिएक्शन देखते हैं। अगर मुझे बनाना है क्लोरोबेंजीन, चलिए मैं यहां पर ले रहा हूं Cu2Cl2 and उसके साथ में ले रहा हूं HCl, right. चलिए HCl मैंने ले लिया, तो अभी प्रोडक्ट क्या बनेगा? तो ये बच्चा लोग कौन है? करण अर्जुन। तो करण अर्जुन पैदा ही इसलिए हुए थे, क्यों? कि उसकी मां की आस थी। क्या आशा थी? कि मेरे करण अर्जुन आएंगे। क्या आएंगे, आके क्या करेंगे? ठाकुर को हवेली से निकालेंगे।
ये बंधन तो प्यार का बंधन है।
तो बच्चा लोग ऑलवेज आपको ये याद रखना है, जब आप ऐसे रिएजेंट देखें Cu2Cl2 HCl, और अगर इसी तरह का हम लिखते हैं Cu2 B R two oblique H B R, मतलब कि अगर आपको ब्रोमोबेंजीन बनाना है तो ये सैंडमियर रिएजेंट जो है, मतलब कि ये जो ये दोनों क्या है, ये है हमारे, लिखिए चलिए यहां पर लिख देते हैं, ये हमारा है करण और ये समझ लीजिए ये है हमारा अर्जुन, राइट। तो ये करण अर्जुन है, तो करण अर्जुन आएंगे तो क्या डायलॉग था उस मूवी का, ठाकुर तो गियो, है ना। तो ये ठाकुर तो गियो, मतलब कि अभी जो प्रोडक्ट बच्चा लोग हमारा बनेगा वो प्रोडक्ट देखिए क्या बनता है।
ठाकुर तो गियो।
यहां बनता है मेरा क्लोरोबेंजीन, राइट, क्योंकि मैंने यहां पर HCl लिया है। अगर मैं HBr ले रहा हूं तो मेरा प्रोडक्ट बनेगा ब्रोमोबेंजीन। तो थोड़ा इसका डिटेल देखते हैं कैसे हो रहा है ये रिएक्शन। चलिए मैं अलग कलर सिलेक्ट कर लेता हूं। देखिए HCl, तो HCl में बच्चा लोग बॉन्ड ब्रेक होता है तो H plus Cl minus. तो देखिए ये N2, यहां से अगर ये बॉन्ड ब्रेक हो रही है, ये वाली कार्बन मतलब कि बेंजीन रिंग वाला जो कार्बन एंड N2 plus, तो उन दोनों के बीच में जब बॉन्ड ब्रेक होती है तो जनरली मैं बच्चों को कैसे याद रखवाता हूं कि ये ठाकुर तो गियो, ये जो डायलॉग है हमारा, तो ये ऐसा राउंड करके हम ऐसा लिखते हैं और यहां पर लिख देता हूं मैं N2। मतलब बच्चा लोग ये जो रिएक्शन है, मतलब ये जो हमारा BDC है, बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड, तो ये benzene diazonium chloride chapter number 13 में बहुत बार आता है। चैप्टर नंबर 13 में लास्ट पूरा पोर्शन ही बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड के बेस्ड है। और ऑलवेज आपको याद रखना है कि जब भी आप बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड को देखो तो जैसे ही देखा आपको याद आना चाहिए कि ये N2 plus मतलब है ठाकुर, और उसके बाद तुरंत आपको एक डायलॉग बोलना है, क्या, ठाकुर तो गियो, है ना। तो ये डायलॉग आपको इसलिए बोलना है कि ऑलवेज ये N2 plus as a N2 gas निकल जाता है। आप सोचेंगे क्यों निकलता है, पहले ही मैंने बताया था बूढ़ी माँ का श्राप है। श्राप मतलब कि वो रूम टेम्परेचर पर स्टेबल नहीं रह पाएगा, उसको स्टेबल रहना है तो 0 टू 5 डिग्री सेल्सियस में ही उसको रहना पड़ेगा। जैसे ही वो रूम टेम्परेचर पर आया तो बूढ़ी माँ ने श्राप दे दिया है। क्या श्राप दिया है? श्राप दिया कि तू कभी रूम टेम्परेचर पर स्टेबल नहीं रह पाएगा, ऐसा पानी डाल दिया उसमें, है ना। तो ये N2 तो ऑलवेज निकलना मतलब निकलना ही है। तो चलिए N2 तो गया। अभी बात रही HCl and Cl minus की। तो जनरली आप लोग ऐसा सोचेंगे अच्छा N2 plus निकल गया तो बाकी बचा Cl minus, Cl minus यहां बेंजीन रिंग पर जुड़ जाएगा तो वो बन जाएगा क्लोरोबेंजीन। नहीं, ऐसा नहीं होता है। अगर ऑलवेज यही Cl minus ring पर ज्वाइंट होता तो ये HBr ले लो या कुछ भी ले लो, ऑलवेज प्रोडक्ट तो क्लोरोबेंजीन ही बनता। लेकिन क्लोरोबेंजीन ऑलवेज नहीं बन रहा है, ब्रोमोबेंजीन भी बन रहा है। मतलब कि हमको ये तो पता चल गया, क्या पता चल गया बच्चा लोग, कि ये Cl directly सीधा यहां ठाकुर के जाने के बाद तुरंत उसके बच्चे जगह ले लेंगे। तो करण अर्जुन क्या करने के लिए आए थे? तो करण अर्जुन ठाकुर उसकी पूरी फैमिली को निकालने के लिए आए थे, है ना। तो ये ठाकुर भी गया, उसके बच्चे भी गए। तो मतलब अभी जो नया बैठेगा वो कहां से बैठेगा? करण अर्जुन की फैमिली से बैठेगा।
आया था कौन मारने के लिए? करण अर्जुन आए थे। तो ये Cl यहां पर कनेक्ट हो जाएगा तो वो बना क्लोरोबेंजीन। HBr में अगर बॉन्ड ब्रेक हो रहा है, H plus Br minus, colour हमारा जो फेवरेट है वही ले लेते हैं, यस। तो ये Br minus यहां पर कनेक्ट हुआ तो वो बना ब्रोमोबेंजीन। तो ये गलती मत करना कि इसी क्लोरीन को यहां पर मत लगा देना। चलिए अभी हम आयोडोबेंजीन बनाना चाहते हैं तो आयोडो इतना सिंपली बन जाता है कि इसके लिए हमें ये पूरा जो हमारा सैंडमियर रिएजेंट है वो यूज करने की जरूरत नहीं पड़ती है। हम सिंपली यस येलो वाला कलर ही लेते हैं। सिंपली हमको लेना है के आई एंड थोड़ा सा हीटिंग देना है, बस नाम ही काफी है, वो कहते हैं ना। ओके चलिए, तो के आई में बॉन्ड कैसे ब्रेक होते हैं बच्चा लोग? के प्लस आई माइनस, तो हम लोगों ने पहले भी बताया था N2 Thakur तो गियो, ठाकुर का पूरा खानदान भी गियो, तो Cl भी निकल जाएगा।
ठाकुर तो गियो,
तो अभी आयोडीन उसकी जगह पर जुड़ जाएगा, तो प्रोडक्ट यहां पर बनता है आयोडो बेंजीन। चलिए मेन प्रोडक्ट तो ठीक है हम लोगों ने लिख दिया, लेकिन थोड़ा साइड प्रोडक्ट भी बच्चा लोग लिखते हैं, तो पहले यहां से शुरू करता हूं मैं। देखिए ये Cl minus H plus के साथ जुड़ता है तो वो बनाता है HCl। यहां पर K plus यही Cl minus के साथ जुड़ता है तो बनाता है क्या? KCl। And जब भी आप टेक्स्ट बुक में देखें यहां पर कोई भी साइड प्रोडक्ट लिखा नहीं रहता है। एक्चुअली में ये जो हमारा H plus है, ये वाला, ये H plus इस Cl minus के साथ जुड़ के साइड प्रोडक्ट में वैसे तो HCl निकलता है, लेकिन ये HCl again as a reactant वापस यूज हो जाता है, मतलब कि इसको हम साइड प्रोडक्ट में कंसीडर नहीं कर सकते। That's why चलिए मैं भी यहां से अभी मिटा देता हूं, मतलब साइड प्रोडक्ट निकलता तो है लेकिन हम लिखते नहीं है। ओके बच्चा लोग, चलिए तो अभी हमारी जो स्टोरी चल रही थी उस स्टोरी पे हम वापस आ गए। तो हमारी वहां पे बूढ़ी माँ मतलब कौन है? हमारा पहला एनिलीन, जिसमें से हमको बनाना है। ओके चलिए, तो बूढ़ी माँ, उसके बाद यहाँ पर N2 plus उसी हवेली पर बैठ गया, तो ये कौन है हमारा N2 plus? ये है ठाकुर। ठाकुर को हटा, ठाकुर और उसकी फैमिली को हटाने के लिए सैंडमेयर के अगर दो बच्चे पैदा हुए, कौन? करण अर्जुन। कौन से? ये Cu2Cl2 and HCl, और वो बच्चे ही ठाकुर को यहां से हटाएंगे, राइट बच्चा लोग। तो I hope को ये पूरी स्टोरी और ये, ये पूरा थियरी आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। इसी तरह के नए नए क्रिएटिव वीडियोस मैं इस चैनल पर डालता रहता हूं, तो अगर आपको ऐसे क्रिएटिव वीडियोस चाहिए, उसका तुरंत नोटिफिकेशन चाहिए, तो हमारे इस चैनल को आप अच्छी तरह से सब्सक्राइब कर लेना। आपके दोस्तों की भी सजेस्ट करना कि ये कोई अच्छा सा चैनल है, इस पर आपको day by day day by day अच्छा अच्छा कंटेंट आपको मिलता रहेगा। जब आपका एग्जामिनेशन होगा तब भी बच्चा लोग हम आपको पर्टिकुलरली आपके एग्जाम ओरिएंटेड वीडियोस बनाएंगे। अभी आपके इतना एग्जाम कोई क्लोज नहीं है, तो रैंडम मतलब कि आपको अभी ये जनरली सभी स्कूल्स में या सभी बच्चों के इस तरह के चैप्टर्स शायद चल रहे होंगे, इसीलिए तो आप इस वीडियो पे आए हैं, तो इस वीडियो को देखिए। इस तरह के बहुत सारे चैप्टर्स फॉर हम कह सकते हैं कि जेईई नीट के भी वीडियोस में इस चैनल पे अच्छी अच्छी तरह से टॉपिक कंसेप्ट यही रहेगा, लेकिन कंसेप्ट को ईजी मेथड से कैसे समझना है वो मैं आपको सिखाऊंगा। वो कहता है ना कि चीज तो वही होती है, सिर्फ देखने का नजरिया बदलिए, तो मैं आपको उस चीज को देखने की नजर दूंगा। राइट बच्चा लोग, तो चलिए तब तक के लिए bye bye, have a nice day.